नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने online institute target with alok में। मैं Ravi Tiwari current affairs के एक नए एपिसोड के साथ आपके समक्ष उपस्थित हूं। आने वाली महत्वपूर्ण परीक्षाओं के लिए हम लोग करंट की श्रृंखला कर रहे हैं और उसमें आज का एपिसोड आपके लिए महत्वपूर्ण है। हम लोग बहुत सीमित पढ़ रहे हैं, साथ में आपको नोट्स भी दिया जा रहा है। एक बार आप एपिसोड देखें, नोट्स पढ़ें और आपका उतना भाग तैयार हो जाएगा। बहुत ज्यादा बृहत हम नहीं पढ़ रहे हैं, बल्कि परीक्षा के लिए जो सबसे उपयोगी है वो चीजें पढ़ रहे हैं और यहीं से प्रश्न आपको मिलेंगे, आप इसके लिए भी निश्चिंत रहें। आज हम लोग जिन तथ्यों पर बात करने वाले हैं, बीसवीं पशु गणना 1919 और 1920 से शुरू हुआ ये सिलसिला बीसवीं पशु गणना पर आ चुका है। प्रत्येक पांच वर्ष बाद पशु गणना होती है, इस पर हम लोग बात करेंगे। चर्चित पुस्तकें एवं लेखक, इनमें उन सभी पुस्तकों को शामिल किया गया है जिनको किसी न किसी कारण पुरस्कार दिए गए हैं या वो सभी लेखक भी शामिल हैं जिनकी पुस्तकों को पुरस्कार मिले हैं, तो वो व्यक्ति विशेष में भी आपके लिए जो है जरूरी है और पुस्तकों में भी, चर्चित पुस्तकों में भी वो भाग आपके लिए जरूरी है। इसरो के आगामी मिशन कौन-कौन से हैं, यहां से आपसे प्रश्न पूछ लिया जाता है, हम लोग इस पर भी बात करेंगे। लोकसभा चुनाव 2019 के 15 ऐसे पॉइंट्स पर बात करेंगे जिसमें पूरा लोकसभा चुनाव 2019 आपका कवर हो जाएगा और ये 15 पॉइंट आपसे प्रश्नों के रूप में पूछे जा सकते हैं जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरुआत करते हैं हम लोग यहां से। सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं पशुपालन। देखिए, प्राथमिक क्षेत्र से जुड़ा है। प्राथमिक क्षेत्र का आशय होता है कि जहां पर बहुसंख्यक समाज कृषि कार्यों से जुड़ा हो, और कृषि और पशुपालन को अगर हम लोग देखें तो ये वर्तमान से ही एक दूसरे से परस्पर संबद्ध यहां पर रहे हैं। हम लोग जहां पर जानते हैं कि जलवायु और स्थलाकृति की अनुकूलता के कारण पशुपालन, डेयरी विकास, मत्स्य पालन ने भारत की अर्थव्यवस्था में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। उन्नीस सौ उन्नीस और 1920 की बात करें तो पशुधन गणना की भी जो है शुरुआत हुई और पशुधन गणना भी भारत में कराई गई। तो अगर कहा जाए कि पहली पशुधन गणना कब हुई तो यह 1919 और 1920 से इसका प्रारंभ हुआ और यह यात्रा बीसवीं पशुधन गणना, पशुधन गणना तक आ गई है। यहां पर दो चीजें आपसे पूछी जाती हैं। पहला तो पूछा जाता है कुल पशुधन, ध्यान दीजिएगा, और दूसरा पूछा जाता है आपसे मवेशी, इसका आपको ध्यान रखना है। दो प्रकार से प्रश्न बनते हैं, एक तो पूरे पशुधन के बारे में प्रश्न बनते हैं और एक मवेशियों के बारे में प्रश्न बनते हैं। पिछले दो तीन वर्ष से जो भी एग्जाम आपसे पूछा जाता है वहां पर एग्रीकल्चर सेक्टर से भी आपसे प्रश्न पूछा जाता है और पशु, पशुधन गणना से भी आपसे प्रश्न पूछा जाता है। तो हम लोग ब्रीफ में देखने की कोशिश करते हैं कि बीसवीं पशुधन गणना किस प्रकार आपके लिए जो है जरूरी है और महत्वपूर्ण है। सबसे पहले इसको देख लीजिए, पशुधन गणना 2017-18 के अनुसार देश के कुल पशुधन आबादी में 535.78 मिलियन है। कुल पशुधन आबादी 535.78 मिलियन है, जिसमें पशुधन गणना 2012 की तुलना में 4.6 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब है 19वीं पशुधन गणना जो हुई थी वो कब हुई थी? 2012 में हुई थी। और 20वीं पशुधन गणना जो हुई है वो कब हुई है? 17 और 18 में हुई है, जिसके आंकड़ों की हम लोग बात कर रहे हैं। तो क्रम में 20वीं है। पश्चिम बंगाल पशुओं की संख्या में सर्वाधिक था। पश्चिम बंगाल में पशुओं की संख्या सर्वाधिक, ये 2.3 नहीं है, ये गलत है, ये 23 प्रतिशत है। आप ध्यान रखिएगा, करेक्ट कर लीजिए इसको। पश्चिम बंगाल में पशुओं की संख्या में सर्वाधिक 23 प्रतिशत की वृद्धि हुई और दूसरे स्थान पर तेलंगाना है, ये 2.2 प्रतिशत नहीं है, टाइपिंग एरर है, ये 22 प्रतिशत है। सभी लोग ध्यान दें, यहां पर इसको 23 प्रतिशत पढ़ें और यहां पर इसको 22 प्रतिशत पढ़ें। तो पशुधन जो संख्या है उसमें सर्वाधिक वृद्धि कहां पर हुई बताइए? पश्चिम बंगाल में हुई, ये 23 प्रतिशत की वृद्धि थी। और उसके बाद दूसरे नंबर पर जो वृद्धि हुई वो कहां पे हुई? तेलंगाना में हुई, ये 22 प्रतिशत की वृद्धि आपकी यहां पर थी। देश में कुल मवेशियों की संख्या में 0.8 प्रतिशत की वृद्धि हुई। मैंने कहा आपसे कि दो चीजें आपसे पूछी जाती हैं, आपको पशुधन भी याद रखना है और मवेशियों की संख्या भी याद रखनी है। तो मवेशियों की संख्या की वृद्धि अगर हम लोग देखें तो 0.8 प्रतिशत की वृद्धि हुई पूरे देश में। उत्तर प्रदेश में मवेशियों की संख्या में सर्वाधिक कमी हुई है। तो सर्वाधिक कमी अगर हुई है तो वो आपके प्रदेश में हुई है मवेशियों की संख्या में, और सर्वाधिक जो वृद्धि हुई है वो पश्चिम बंगाल में हुई है। तो मवेशियों की संख्या की अगर बात किया जाए तो मवेशियों की संख्या में भी सर्वाधिक वृद्धि पश्चिम बंगाल में है और कुल पशुधन में भी सर्वाधिक वृद्धि पश्चिम बंगाल में है। मवेशियों की संख्या में सर्वाधिक जो कमी है वो उत्तर प्रदेश में, ये आंकड़ा आपको यहां पर ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। पशुधन के क्षेत्र में सतत और दीर्घकालिक विकास के लिए 2014-15 में बारहवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत राष्ट्रीय पशुधन मिशन की स्थापना की गई है। यह प्रश्न आपसे दो से तीन बार पूछा जा चुका है कि राष्ट्रीय पशुधन मिशन की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत की गई है? बारहवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत की गई है। आगे बढ़ते हैं। हाँ, केंद्रीय खाद्य एवं तकनीकी अनुसंधान संस्थान कहां स्थित है? यह मैसूर में स्थित है। पहले तो याद रखिएगा, इसको ही आपसे पूछ लिया जाता है मिलान करने के लिए। केंद्रीय खाद्य तकनीकी अनुसंधान संस्थान आपका कहां पर स्थित है बताइए? मैसूर में स्थित है। और इसने ग्रीन मिल्क का विकास किया। ग्रीन मिल्क जिसमें सभी गुण आपके, जो आपका नेचुरल मिल्क होता है उसी प्रकार के सभी गुण होते हैं, और बस इसको ग्रीन मिल्क कहा गया है। और इसका जो रंग होता है वो भी बिल्कुल सामान्य दूध की तरह सफेद ही होता है। क्लियर?
इसके बाद पशुओं के प्रजनन को स्टॉक फार्मिंग की संज्ञा दी जाती है, ये भी आपसे पीसीएस में पूछा जा चुका है, यहां पर भी आपको ध्यान देना है। पशुओं के प्रजनन को स्टॉक फार्मिंग की संज्ञा दी जाती है। वर्ष उन्नीस सौ नवासी में इलाहाबाद में देश का प्रथम मिलिट्री डेयरी फार्म स्थापित किया गया अंग्रेजों द्वारा। आज देश में सात प्रमुख केंद्रीय पशु प्रजनन केंद्र हैं। कितने हैं टोटल? सात प्रमुख केंद्रीय पशु प्रजनन केंद्र हैं। अब ये सबके नाम है, ये आपसे मिलान करने के लिए पूछ लिए जाते हैं। सूरतगढ़ राजस्थान में, चिपलीमा उड़ीसा में, सुनवेड़ा उड़ीसा में, धमरोड गुजरात में, हैसरघट्टा कर्नाटक में, अलमाड़ी तमिलनाडु में और अंदेश नगर जो आपका है वो कहां पे है? उत्तर प्रदेश में है। आइए, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड ने किसानों के लिए मोबाइल ऐप पशु पोषण का शुभारंभ किया। पशु पोषण, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका व्यापार पशुओं से ही चलता है, वो डेयरी फार्म चलाते हैं बड़े-बड़े। पशुओं को किस मौसम में किस अवस्था में कितना खाना दिया जाना चाहिए, इसके लिए पशु पोषण ऐप है जो पशुओं की पूरी देखरेख, उनके खान-पान के बारे में आपको समय-समय पर विवरण प्रदान करता है। किस जलवायु में कितना खाना किस पशु को कब देना है, गर्भावस्था के दौरान कौन सा खाना देना है, वो सारा मौसम के अनुसार जो विभाजन है वो वहां पर आपका क्लियर किया गया है, वहां से आपको ये पता चलता है। आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए, चर्चित पुस्तकें और उनके लेखक अगर हम लोग देखें तो आप 2019 और 20 की चर्चित जो पुस्तकें हैं ये आप ध्यान दीजिएगा। अब यहां पर जो मुद्दे आपके अच्छे रहे हैं, जो सामान्य में रहे हैं, जो करंट में रहे हैं, उन सभी पुस्तकों को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो यहां पर हम लोग देखते हैं, देखिए Wuhan diary dispatches from a quarantined city, ये फांग फॉन्ग की किताब है, ये देखिए ध्यान रखिएगा। Good economics for hard times Abhijit Banerjee, Esther Duflo Nobel पुरस्कार विजेता है, इसलिए आपको ध्यान रखना है। यहां पर ऐसे व्यक्तियों को लिया गया है, ऐसी पुस्तकों को लिया गया है जो 2019 में और 20 में किसी न किसी प्रकार से चर्चित रहे हैं और यहीं से एक पुस्तक या दो पुस्तकें आपसे पूछी जाएंगी। यहां पर देखिए good economics for hard times 2019, how Modi won India, तो ये किसकी? राजदीप सरदेसाई की किताब है। द फॉर फील्ड, ये किसकी? माधुरी विजय की किताब है। सन कैचर रोमेश गुणसेकरा जी की किताब है। जयप्रकाश तुम लौटाओ ममता मल्होत्रा जी की किताब है, ध्यान दीजिएगा। इसके बाद चलते हैं डिजिटल नेशनल सॉल्विंग, ये एन चंद्रशेखरन की किताब है। Technology people problem Swarupa Purushottam ji की किताब है। Girl women other Bernardine Evaristo की किताब है। The RSS road maps for twenty first century Sunil Ambekar की किताब है। Roots to radiance Nikita Upadhyay की किताब है। लाल बहादुर शास्त्री का पॉलिटिक्स संदीप शास्त्री की किताब है। रिथिकिंग गुड गवर्नेंस विनोद राय की किताब है।
Reset regaining India Subramanian Swamy ji की किताब है, क्लियर है। कुछ उपन्यास भी हैं जिनको पुरस्कार मिला है, ठीक है। सेकंड नाइट राजीव डोगरा जी की किताब है। Sridevi girl women superstar Satyarth Naik ji की किताब है। The doctor from a wishing tree Sudha Murty की किताब है। क्रिस कॉस जेम्स पैटरसन की किताब है। कागज की नाव नासरा शर्मा, आपको मालूम है, वो इनको उपहार मिल, पुरस्कार मिला है इसके लिए, है ना। Made in China Parinda Joshi की किताब है। द टेस्टामेंट, हाँ यहां पर जो है मार्गरेट एटवुड की किताब है, ध्यान दीजिएगा, है ना। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, हाँ रिसर्जेट इंडिया बिमल जालान जी की किताब है। Listening learning and leading Venkaiah Naidu की किताब है। और ध्यान रखिएगा एक किताब है आपका एग्जाम वॉरियर्स, आपसे पूछा भी जा चुका है एग्जाम वॉरियर्स, ये आपके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की किताब, नरेंद्र मोदी जी की किताब है, इसको भी आपको ध्यान रखना है, है ना। एग्जाम वॉरियर्स नरेंद्र मोदी जी की किताब है, इसको भी आपको याद यहां पर रखना है। आगे अगर हम लोग बढ़े, यहां पर कुछ और किताबें हैं, देखिए ध्यान दीजिएगा। सेलेस्टियल बॉडी जोखा अलार्ती की किताब है, इनको भी जो है पुरस्कार मिला है। बोलना ही है लोकतंत्र संस्कृति और राष्ट्र के बारे में रवीश कुमार जी की किताब है, इनको भी इस बार पुरस्कार मिला है, इनको भी इस बार पुरस्कार मिला है, क्लियर है। स्व हाँ स्वपन पास मनीषा कुलश्रेष्ठ की किताब है। इंडिया पॉजिटिव चेतन भगत जी की किताब है। The third pillar Raghuram ji Rajan की किताब है। The accidental prime minister Sanjay Baru की किताब है, जिस पर मूवी भी बनी है, जिसमें अभिनय जो किया था वो किसने किया था, अनुपम खेर ने किया था। द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर जो मनमोहन सिंह जी पे बनी हुई मूवी है आपकी। आगे बढ़ते हैं। इसरो के अगर हम आगामी मिशन देखें तो यहां पर ध्यान लीजिए, इसरो के आगामी मिशन चंद्रयान तीन अब 2021 में प्रस्तावित है। चांद की सतह को छूने का एक और प्रयास हम लोग 2021 में करेंगे और आपकी बार मैं वादा करता हूं निश्चित छुएंगे, है ना, निश्चित छुएंगे। गगनयान 2022 भारतीय दलीय मानव अंतरिक्ष यान है। शुक्रयान एक 2023 में जाएगा, शुक्र के वायुमंडल का अध्ययन करने के लिए प्रयास है जिस पर अभी काम चल रहा है इसरो द्वारा। मंगलयान टू 2024 में जाएगा, मंगल ग्रह हेतु भारत का दूसरा इंटर प्लेनेटरी मिशन है। इसके बाद जो है हम लोग चलते हैं आदित्य 2020 में सूर्य का अध्ययन करने के लिए मिशन है। रिसेट वन ए 2020 का है ये, हाँ ये नियोजित रिमोट सेंसिंग उपग्रह है। निसार, ध्यान दीजिएगा इन दोनों नामों को, पहला डुअल बैंड रडार इमेजिंग उपग्रह है। और एस्ट्रोसेट टू 2020 में मल्टी वेवलेंथ स्पेस टेलीस्कोप है। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। लोकसभा चुनाव 2019, तो सबसे पहले तो ये देख लीजिए कि ये कौन से लोकसभा चुनाव थे। सत्रहवां लोकसभा चुनाव था, सात चरणों में हुआ, क्लियर है। कुल सीटों की संख्या कितनी थी, 545। चुनाव हुआ 542 पे, और याद रखिएगा बेल्लोर सीट पर मतदान स्थगित हुआ, बेल्लोर सीट पर मतदान स्थगित हुआ, है ना। पूर्ण बहुमत के लिए जो सीटों की संख्या थी वो कितनी थी, दो मतदाताओं की कुल संख्या 90 करोड़ थी इसमें। कुल कितना प्रतिशत मतदान हुआ? सड़सठ दशमलव एक एक प्रतिशत यहाँ पर मतदान हुआ। क्लियर है? आइए, मतदाता हेल्पलाइन नंबर क्या था? 1950, जरूर याद रखिएगा। क्लियर है? आइए, पहली बार ईवीएम में शामिल होने वाली नई सुविधा क्या थी? उम्मीदवार की फोटो पहली बार ईवीएम में शामिल हुई थी, नई सुविधा। आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन से संबंधित शिकायत के लिए लॉन्च किया गया जो ऐप था वो कौन सा था? सी विजिल, चुनाव आयोग का सी विजिल। ये किस लिए था? आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन से संबंधित शिकायत के लिए लॉन्च किया गया ऐप। कितने वर्ष बाद एक दल को पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ? 48 वर्ष बाद किसी एक दल को पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ। लोकसभा चुनाव में महाराष्ट्र के चुनाव राजदूत किसे बनाया गया? गौरी सावंत जी को। आगे बढ़ते हैं, जम्मू कश्मीर की ब्रांड एम्बेसडर सती दुआ जी को बनाया गया। ये लोकसभा में नवनिर्वाचित कुल महिला सांसदों की संख्या टोटल अठहत्तर, सेवेंटी एट, जिसमें उड़ीसा की चंद्रानी मुर्मू, ध्यान दीजिएगा, चंद्रानी मुर्मू ये सबसे युवा सांसद चुनी गई। इनकी उम्र 25 वर्ष की थी। ये बीजेडी की हम बीजू जनता दल की सांसद हैं। चंद्रानी मुर्मू सबसे युवा सांसद चुनी गई है ना, ध्यान दीजिएगा इसका भी आप लोग। आइए आगे बढ़ते हैं। 2019 लोकसभा चुनाव का पहला वोट आईडी आईटीबीपी के सुधाकर जी ने जो है डाला था, और किसके द्वारा डाला गया? नटराजन द्वारा। देश की एकमात्र जिला जहाँ पर पूरी मतगणना महिलाओं ने करवाई वो हरदा, मध्य प्रदेश, है ना। तो ये कुछ विवरण थे, नोट्स को आप नीचे से डाउनलोड कर सकते हैं। कल जनसंख्या, जो जनसंख्या के प्रमुख आंकड़े हैं, बजट से संबंधित जो तथ्य हैं, उत्तर प्रदेश के बजट से संबंधित जो तथ्य हैं, उत्तर प्रदेश की जनगणना और राष्ट्रीय जनगणना, वहाँ से जितने प्रश्न आपके बनते हैं। इसके बाद जब और अगले एपिसोड में चलेंगे तो राज्य सरकार की और केंद्र सरकार की जो प्रमुख योजनाएँ हैं, उनके प्रावधान हैं, उन पर बात करेंगे, जहाँ से आपसे प्रश्न बनते हैं। तो आने वाले जो तीन एपिसोड हैं वो आपके लिए और भी महत्वपूर्ण है। तो कल के एपिसोड से कुछ सॉलिड एपिसोड करेंगे, आसान शब्दों में, आसान भाषा में, सीमित दायरे में करेंगे, जिससे आपको लाभ हो। आज के एपिसोड में मेरी तरफ से इतना भी है। संस्था की तरफ से एक महत्वपूर्ण सूचना यहाँ पर मैं आपको प्रदान कर दूँ, जो है थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि ये हमारे टेलीग्राम नंबर है। यूपीएसआई रैंकर्स बैच में लगातार प्रवेश प्रक्रिया पर प्रारंभ है। 7 अगस्त से इसमें अध्ययन जो है अध्यापन शुरू होगा। रैंकर्स बैच पहली बार हमने नाम रखा, ये आपका व्हाट्सएप नंबर है। इस व्हाट्सएप नंबर पर एंट्री आरएसआई लिखकर आपको भेज देना है। क्लियर है? यूपीएसआई रैंकर्स बैच के लिए अगर आप इंडिविजुअल मैथ, इंडिविजुअल रीजनिंग या मैथ और रीजनिंग के कॉम्बो बैच में एडमिशन चाहते हैं तो एंट्री आरएसआई लिखकर आप भेज देंगे इस व्हाट्सएप नंबर पर। यदि आप लेखपाल के लिए जो है, जो 8000 पद आने वाले हैं उनके लिए बैच करना चाहते हैं तो एंट्री लेखपाल आप लिख देंगे इस नंबर पर, एंट्री लेखपाल इस व्हाट्सएप नंबर पर लिखकर भेज दीजिए। तो UPSI rankers batch, maths plus reasoning combo और इंडिविजुअल मैथ रीजनिंग, और ये आपका जो नंबर है वो लेखपाल, ये तीनों व्हाट्सएप नंबर है अलग-अलग बैचेज के लिए। नीचे नंबर भी दिए गए हैं, अगर आपको कोई समस्या हो तो आप इन नंबरों पर फोन कर लीजिए और फोन करने के बाद भी आप अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। कल एक जबरदस्त एपिसोड के साथ फिर आपसे मुलाकात होगी और जल्दी हम लोग करंट की श्रृंखला को पूरा करेंगे। आप अपना ख्याल रखिए, अच्छे से रहिए। एपिसोड कैसा लगा सुझाव जरूर जाए। Thank you so much. आज के लिए इतना ही, नमस्कार।